इस वीडियो में आप सीखेंगे कि स्पोक्षेव का प्रयोग कैसे किया जाता है स्पोक्षेव लकडी छिलने का उपकरण है जिसका प्रयोग लकडी को बारी की से फिनिश देने के लिए किया जाता है इसकी छोटी संपर्क सतह किनारों को आकार देने और गोलाई को अच्छे से बनाने के लिए सबसे उप्युक्त है ड्रॉन आइफ के विपरित स्पोक्षेव में काटने की घहराई को नियंत्रित किया जा सकता है जिसे उपकरन की बॉडी से ब्लेड बाहर निकालने या अंदर करने के द्वारा नियंत्रित किया जाता है मोटा या पदला चिलने के लिए स्पोक्षेव पर लगा हुआ छोटा पेच इसके मुह को नियंत्रित करता है स्पोक्षेव के निचले भाग को आप लकडी पर टिका सकते हैं और काटने को भहतर तरीके से नियंत्रित कर सकते हैं इसमें दोनों और दो हैंडल होते हैं जिनने रकडी की उपर उपकरन को खीचने या धक्का देने के दोरान पकड़ा जाता है दोनों हातों से स्पोक्षेव के हैंडल को हलके से पकड़े बाहर की और चिलते समय ताकत लगाने के लिए अपने अंगुठों का प्रयोग करे अपनी और चिलते समय ताकत लगाने के लिए अपनी तरजनी उंगलियों का प्रयोग करे यदि आपको काटना शुरू करने में कठिनाई हो रही है तो ब्लेड को तिर्चा रखते हुए शुरुवात करे ब्लेड के किनारे को लकडी के साथ मिला कर रखे और ब्लेड को लकडी के आकार की ओर तिर्चा रखे आयताकार लकडी को गोल बनाने के लिए चारो कोनों से रंदा करना शुरू करे ताकि एक अश्टभूज बन जाए याद रखे कि रेशों की विपरित दिशा में काम करने की तूलना में रेशों के साथ काम करना हमेशा आस्टभूज बन जाए अब कोनों को तब तक छीलते रहे जब तक किनारे गोल न हो जाए अब आपने स्पोक शेव का प्रयोग करना सीख लिया है झाल